वो दिन आ जा गया साटेडी की दिन स्टॉक मार्केट कुल आयो और स्टॉक मार्केट कुलते ही आपने देखा होगा काफी अपस नाउन चोटे मुटे चल रहते हैं और जैसे ही बज़ेट डेकलेशन शुरू हुआ हमने बहुत बड़ा डीप मार्केट में आते हुआ देखा जैसे मैंने आपको 2019 के end में December 28-29 को मैंने stock market 2020 में कैसे रहेगा ये prediction दिया था और वो prediction as in nifty मैंने दिया था और market के लिए भी दिया था आज 11,800 जो मैंने target दिया था निफ्टी का perfectly done हो गया है नीचे के level हमने पहला target नीचे का निफ्टी का 2020 का achieve कर लिया इवन बीफोर आयट देज बीफोर मैंने आप लोगों के साथ सारी बाते शेयर की थी कि budget के दिन क्या हो सकता है मैंने बोला था budget अच्छा आए budget बूरा आए फिर भी हमारे यह stock market में गिरावट हम लोग देख सकते थे सबसे बड़ा reason है stock market गिरने का यही है because of LTCG जो tax था जो long term capital gain tax है वो हटाया नहीं गया है यह सबसे bad things हम लोग नहीं बोल रहे यह market को पसंद नहीं आई है और वहाँ पे हमने market में selling आते वे देखा है काफी सारी अच्छी बाते भी आई है वो मैं कल के वीडियो में आपको लोगों के साथ शेयर करूंगी bank deposit के लिए एक लाग जो insurance था उससे बढ़के पाच लाग रुपे कर दिया यह हम लोगों के लिए अच्छी बात है पाच लाग रुपे के अंदर जिनका भी income है उनको tax benefit मिलेगा फिर आपने देखा होगा fertilizer के लिए बहुत अच्छी बाते यहां पर हुई है तो overall अगर हम लोग देखेंगे तो budget कल भी मैंने बोला था 50 50 हो सकता है market में profit booking करके चलिए मैं हफ्ते बर से आप लोगों को बोल रहे हफ्ते दर हफ्ते का तो prediction सही जाता ही है अगर साल भर का prediction सही जाए तो वो भी within a one month अगर साल भर का prediction अगर perfect हो तो definitely बहुत बड़ी बात मेरे लिए भी होती है कि perfectly calculations, numerology, astrology के हिसाब से ही चल रहा है market इसे हम लोग नहीं बोल सकते है कि कोई अंदादून प्रोग्राम यहां पर नहीं चलता है यहां पर जो भी predictions होती है बहुत perfect calculations के हिसाब से होती है ऐसे market में आप सोच रखते हो profit होता है यह ऐसे market में भी profit होता है चलिए मैं आप लोगों के साथ profit share करूँ मैंने आपको उसी दिन बूला था कि ऐसे वाले market में आपको frontline counter पे काम करना चाहिए और frontline counter में ही मैंने काम किया है आपको बूला पे काम किया होता है अब देख सकते हो, सुबह HDFC बैंक में काम हुआ है, दो लोट HDFC बैंक में काम हुआ है, यहाँ पे, 917, 931, 938, 945, हाडली 5-5, 10-10 मिनिट के ट्रेड्स यहाँ पे हुए है, और यहाँ पे आप प्रॉफिट देख सकते हूँ, 3375, यह थे आज के प्रॉफिट, ऐसे काफे सारे प्रॉफिट यहाँ पे हुए है, सारे प्रेडिक्शन्स पॉफिक्ली डन हुए है, तो गाइस फॉलू करिए और प्रेडिक्शन्स पे ध्यान दीजे तिल, बाबाई